My lovely students, so आज हम रिएक्शंस ऑफ डायजोनियम सॉल्ट करने वाले हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये स्प्लिट होती है रिएक्शंस डायजोनियम सॉल्ट की into two categories. First category होती है reactions involving displacement of nitrogen, मतलब डायजोनियम सॉल्ट मैं आपको पहले यहाँ पे बना देती हूँ। ज़्यादातर किसकी पढ़ी जाती है, जो एरोमेटिक वाले होते हैं, बिकॉज जो ये एरोमेटिक यानी कि बेंजीन वाले होते हैं वो सभी को पता है कि वो स्टेबल होते हैं, इसी वजह से हम ज़्यादातर इसे ही पढ़ते हैं। तो यहाँ पर जो आपका, अ, बेंजीन डायजोनियम सॉल्ट है उसकी रिएक्शन दो तरीके से होती है। फर्स्ट जो रिएक्शन है उसमें क्या होगा, reaction involving displacement of nitrogen, यानी कि ऐसी रिएक्शन करवाई जाए जिससे कि ये नाइट्रोजन ही डिस्प्लेस हो जाए, यानी कि इस नाइट्रोजन की जगह कोई और ग्रुप आके लग जाए, ऐसी रिएक्शन हम पढ़ेंगे। और दूसरी रिएक्शन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है जिसमें कि आपका डाई टेस्ट भी आता है, एजो डाई टेस्ट, वो होती है reaction involving retention of diazo group, यानी कि जो आपका ये डाई एजो ग्रुप है, यानी कि डाई एजो किसे कहते हैं, दो नाइट्रोजन को डाई एजो कहते हैं। ऐसे, ऐसी रिएक्शन जिसमें कि ये एन टू जो ग्रुप है उसकी डिस्प्लेसमेंट नहीं होती, वो रिएक्शन में रहता है, वो रिटेन रहता है। ओके, तो ये दो टाइप की रिएक्शन है, इसको हम बाद में करेंगे अलग लेक्चर में, क्योंकि इसमें आपका डाई टेस्ट आता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब यहाँ पर हम फोकस करते हैं, इसमें आपके पास नेम रिएक्शन है जो कि पहले भी पढ़ाई जाती है आपको। यहाँ पर ये रिएक्शन क्या हो जाएगी आपकी Sandmeyer reaction. फर्स्ट रिएक्शन है इस टाइप की जिसमें कि डाई एजो ग्रुप का, डाई एजो ग्रुप को आपने डिस्प्लेस करना किसी और ग्रुप से, तो डायरेक्टली रिएक्शन लर्न करनी है। इसमें Sandmeyer जो रिएक्शन है उसमें एक्चुअल में क्या हो रहा है, इसमें होता है रिप्लेसमेंट बाय हलाइड और साइनाइड आयन, यानी कि जो डायजोनियम सॉल्ट यहाँ पर है उसको कौन डिस्प्लेस करेगा, उसको कौन हटाएगा, या तो हलाइड आयन या फिर आपका साइनाइड आयन। तो ये जो डायजोनियम सॉल्ट की रिएक्शन, अ, है आपकी Sandmeyer reaction है, उसमें एक्चुअल में क्या होता है, कोई भी आपका जो डायजोनियम सॉल्ट है उसकी रिएक्शन आपको किसके साथ करनी होती है, C U two C L two. जैसे सपोज इस पर क्लोरीन लगाना है तो डायजोनियम सॉल्ट, अ, जो आपकी ये Sandmeyer reaction है वो आपकी तीन टाइप की रिएक्शन है, यानी कि तीनों जो मैं रिएक्शन लिख रही हूँ वो तीनों ही Sandmeyer reaction कहलाती है। तो C U two C L two with in the presence of H C L, यानी कि C U two C L two H C L के साथ अगर आ जाए, या फिर आपका C U two C L two with आपका एच बी आर आ जाए। देखो सिर्फ क्लोरीन एंड ब्रोमीन की ही रिएक्शन होती है ये Sandmeyer. And third is very important and unique also, जब कॉपर के साथ साइनाइड आ जाए और आप इसके साथ के सी एन करने लगे हो, ठीक है, के सी एन डालना पड़ेगा आपको इसमें। तो ये तीनों रिएक्शन अभी के अभी याद कर लो। ये तीनों जो रिएक्शन बताई जा रही है वो आपकी Sandmeyer reaction है। एक्चुअल में इस पे Sandmeyer में क्या होता है कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्लोरीन है, यहाँ क्लोरीन है, तो आपका ये जो एन टू डाई एजो ग्रुप है वो क्या हो जाएगा, पूरा का पूरा डिस्प्लेस हो जाएगा, यानी कि पूरा का पूरा हट जाएगा। और आपको यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा, क्लोरीन है तो यहाँ पे डायरेक्टली आपका क्लोरीन लग जाएगा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, जो डाई एजो ग्रुप है वो In the form of nitrogen बाहर को निकल जाएगा। ओके, ऐसी रिएक्शन होती है। तो यहाँ पर भी ऑब्वियसली क्या हो रहा है, यहाँ पर आपको बी आर, बी आर लिखना था, यहाँ पर बी आर टू आएगा, ठीक है, या फिर यहाँ पे क्या लिख सकते हो, C U, C U B R भी समटाइम्स लिखा आता है, एच बी आर, ठीक है। यहाँ पर भी मैं लिख लूँ, समटाइम्स यहाँ पर भी आपका इस तरह से भी आएगा, वो भी ट्रू होगा, सी यू सी एल और यहाँ पे एच सी एल इस तरह से भी आ सकता है। तो यानी कि अगर यहाँ पे टू टू हो या फिर अगर टू टू ना हो फिर भी ये रिएक्शन सेम रहती है। तो आपके पास यहाँ पर क्या बना, because यहाँ पे ब्रोमीन ज़्यादा आ रहे हैं तो आपका यहाँ पे ब्रोमोबेंजीन बन जाएगा, यानी कि ब्रोमीन जो है वो डायरेक्टली लग जाएगा और साथ में आपका नाइट्रोजन गैस इवॉल्व हो जाएगी। एंड अगेन नेक्स्ट में क्या है आपका, क्योंकि साइनाइड यहाँ नेगेटिव था, ब्रोमीन यहाँ नेगेटिव था, जो साइनाइड है वो डिस्प्लेस करेगा डाई एजो ग्रुप को और आपका यहाँ पर क्या बन जाएगा, यहाँ पर आपका साइनाइड लग जाएगा, यानी कि सी एन लग जाएगा और साथ ही साथ जो नाइट्रोजन गैस है वो निकल जाएगी। तो ये तीनों जो रिएक्शंस है ये सारी आपकी डाइजो, आपकी क्या है, Sandmeyer reaction है। तो Sandmeyer reaction में रिप्लेसमेंट ऑफ क्या है, diazo group with the halide या फिर साइनाइड। तो तीनों में से कोई भी रिएक्शन आए डाइजो आपकी सॉरी Sandmeyer reaction है। और यहाँ पर C U two C L two H C L आएगा और यहाँ पर समटाइम्स सी यू सी एल भी लिखा आता है एच सी एल, तो वो सेम ही है। In this aromatic diazonium salt reacts in the presence of C U two C L two H C L, या तो इसके साथ रिएक्ट करेगा या फिर C U C L H C L के साथ भी रिएक्ट कर सकता है। और सी एल की जगह हेलोजन कैन बी ब्रोमीन हो सकता है, साइनाइड हो सकता है, to displace N two from the ring. तो डायएजो को डिस्प्लेस किया और आपके पास, आ, आपके पास ये आपके, आ, बेंजीन के ऊपर हेलोजन्स डायरेक्टली लग गए। तो देखो कितनी इंटरेस्टिंग रिएक्शन है कि डायजोनियम की हेल्प से डायरेक्टली अगर आप क्लोरीन ब्रोमीन डायरेक्टली अगर कोई ग्रुप लगाना चाहते हो तो, तो डायजोनियम की वजह से लग जाता है। और यही इसकी इंपॉर्टेंस जो आगे सबसे एंड में है जो topic importance of the diazonium salt, वो यही इंपॉर्टेंस है। वहाँ पर भी यही बताया जाएगा कि जो आपके डायजोनियम सॉल्ट है उसमें डायरेक्टली आपके क्या लग जाते हैं, ग्रुप्स लग जाते हैं। ओके, अब चलते हैं एक और रिएक्शन की ओर। चलिए अब करते हैं हम Gattermann reaction. देखो जब भी Sandmeyer and Gattermann reaction करो तो साथ में करना, क्योंकि एक तरह से ये भाई बहन की तरह है, ये क्या है बिल्कुल सेम सेम से है। Gattermann reaction में क्या होगा, in this reaction benzene diazonium salt is treated with C U H X where X is halogen क्या हो गया, क्लोरीन ब्रोमीन ओनली हो गए। अब देखो यहाँ पे कंफ्यूज ना होना, क्योंकि यहाँ पर Gattermann reaction में क्या कहा जाता है कि आपकी ये रिएक्शन सी यू सिर्फ कॉपर एंड एच एक्स के साथ होगी। अब कॉपर का कोई क्लोराइड हलाइड नहीं है, सिर्फ कॉपर का पाउडर लेना होता है। अगर आप यहाँ पर पहले Sandmeyer reaction देखो, उसमें क्या होता है, कॉपर के साथ C U two C L two था या फिर सी यू सी एल था, कुछ ना कुछ कॉपर के साथ कंपाउंड था, बट यहाँ पे कॉपर कंपाउंड के फॉर्म में नहीं होता, सिर्फ कॉपर प्रेजेंट होता है, बस यही डिफरेंस है। और ये रिएक्शंस सिर्फ और सिर्फ क्लोरीन एंड ब्रोमीन के लिए होती है Gattermann reaction. पीछे रिएक्शन किसके लिए हो रही थी? Chlorine, bromine and cyanide. Cyanide के लिए यहाँ पे Gattermann reaction नहीं होती है। तो अगर हम Gattermann reaction को लिखना चाहें तो हम कैसे लिखेंगे? सबसे पहले डाइजोनियम सॉल्ट यहाँ पर ले लेंगे, यहाँ पर N two positive and C L negative, ये डाइजोनियम सॉल्ट आ गया। अगर इसकी हमें रिएक्शन करवानी है तो मैं यहाँ से इस तरह से लिख लेती हूँ इसे, first reaction and second, then second reaction. जो आपकी फर्स्ट रिएक्शन है उसमें मैं क्या करूँगी, यहाँ पर सी यू सी एल ले लूँगी, सी यू ले लूँगी, सॉरी सी यू और साथ में एच सी एल। अगर मुझे क्लोरीन लगाना है तो मैं एच यहाँ पे जो एसिड है वो एच सी एल की लूँगी, और अगर यहाँ पे मुझे ब्रोमीन लगाना है तो कॉपर तो ऐसे ही रहेगा, बट उसमें मैं यहाँ पर एच बी आर कर दूंगी। तो आप देख पा रहे हो कि Sandmeyer एंड Gattermann में क्या डिफरेंस है कि यहाँ पर सिर्फ कॉपर पाउडर लिया जाता है अलोन, वहाँ पे कॉपर कंपाउंड के फॉर्म में लिया जाता है, और क्लोरीन लगाना है तो आप एच सी एल लिखोगे एंड अगेन यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आपका क्लोरीन डायरेक्टली इसके साथ अटैच्ड हो जाएगा एंड साथ ही साथ नाइट्रोजन जो डायएजो ग्रुप को क्या किया इसने डिस्प्लेस करा, तो यहाँ पर diazo group, uh, in the form of nitrogen निकल जाएगा और यहाँ पर कॉपर के साथ क्या लग जाएगा आपका कॉपर सी यू सी एल लग जाएगा एंड यहाँ पर आपका क्या बन जाएगा, यहाँ पर सपोज अगर आपके पास ब्रोमीन है तो यहाँ पर ब्रोमीन लग जाएगा एंड यहाँ पे नाइट्रोजन गैस निकलेगी, यहाँ पर भी आपका सी यू बी आर बन जाएगा। तो आप देख सकते हो कि ये रिएक्शन ब्रोमोबेंजीन बनाया और क्लोरोबेंजीन बनाया और यहाँ पे क्या लिया आपने, बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट लिया, बेंजीन डाइएजोनियम, डाइएजोनियम सॉल्ट लिया। ओके, बेंजीन डाइजोनियम आपने सॉल्ट लिया जिसकी रिएक्शन करके आपको ये मिला। तो आप फ़र्क देख सकते हो Gattermann और आपके Sandmeyer reaction में, सिर्फ यहाँ पे कॉपर पाउडर लिया जाता है, सिर्फ इतना बिल्कुल माइन्यूट सा डिफरेंस है दोनों में। सो Gattermann reaction क्या है, in this reaction benzene diazonium salt is treated with C U H X, where X की, अ, जो वैल्यू है वो क्लोरीन है, मतलब एक्स की जगह ओनली क्लोरीन एंड ब्रोमीन हो गए, क्लोराइड ब्रोमाइड हो गए, साइनाइड नहीं होता जैसे पीछे था। And halogen will displace the dinitrogen from the benzene. Hence it is a method to introduce chloride and bromide to the benzene ring. तो डायरेक्टली देखो कितना अच्छा है ये डाइजोनियम सॉल्ट, जो कि डायरेक्टली आप क्या करवा पा रहे हो, आप डायरेक्टली इसका क्लोरीन एंड ब्रोमीन कोई भी जो ग्रुप है वो डायरेक्टली लगा पा रहे हो, यही इसकी इंपॉर्टेंस आएगी आपके पास। This, uh, the yield of Sandmeyer reaction is found to be better than the Gattermann. आपको ये याद करना है कि Sandmeyer की जो यील्ड होती है वो ज़्यादा होती है देन द Gattermann. तो ये आपके Sandmeyer एंड Gattermann इस, uh, चैप्टर के I think, uh, one of the name reaction है, शायद इतनी ही है, दो ही नेम रिएक्शन है आपकी। डायजोटाइजेशन तो एक प्रोसेस है। तो, uh, ये आपकी ये सारी हो गई। Thank you so much.